Why people are dropping this anime and title देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि मैं इस एनिमे की बात कर रहा हूं। आज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं आपको इस एनिमे को लेकर कि मैंने इस एनिमे के साथ क्यों ड्रॉप ड्रॉप खेला और लास्ट में क्यों के लिए खैर छोड़ो। तो मेरा ओपिनियन सुनने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो so make sure
Sapakara Sarakapar Sabarakarai Sara Saraka.
our channel for more anime related video. So let's jump into the video. तो यदि आपको Boruto Anime के बारे में पता है या आप उस एनिमे को देख रहे हो या देखने की सोच रहे हो तो आपको पता ही होगा कि ये एनिमे नरूटो एनिमे के आगे का सीक्वल है, और जिसे नहीं पता उसे मेरे तरफ से 26 तोपों की सलामी।
और अधिकतर लोग Boruto Anime इसलिए देखना स्टार्ट करते हैं।
क्योंकि वो boruto को नहीं बल्कि नरूटो को देखना चाहते हैं, पर उसके बाद भी हमें ये नरूटो की गलती को देखना पड़ता है। और ये थॉट मेरे boruto टाइम स्किप के पहले के हैं। तो comment करने से पहले पूरी वीडियो को देख लेना, फिर आप अपना ओपिनियन मुझे comment में करके बता सकते हो। और जब मैंने ये एनिमे देखना स्टार्ट किया था, I mean इसका फर्स्ट एपिसोड, एंड उस एपिसोड के बाद मुझे नहीं पता कि अभी तक इसका कौन सा एपिसोड आया है कि मैं इसे कंटिन्यू करता, बट कुछ एपिसोड ऐसे भी आए हैं जिसने मुझे ये एनिमे देखने में मजबूर भी किया। पर कुछ एपिसोड के स्पॉइलर भी ऐसे थे जिसे देखकर भी इसे देखने का मन नहीं करता। जहां उजुमाकी नरूटो को आप हर फाइट में स्ट्रगल करते हुए देखते हो, भाई बड़ा ही दुख होता है अपने फेवरेट कैरेक्टर को ओल्ड होता हुआ देखना और उसे विलेन के हाथों पिटता देखना, और उसे कौन बचाना चाह रहा है ये। एंड जब मैंने इसका न्यू manga पढ़ा, आई I mean mean, मैं manga पढ़ता तो नहीं बट मैंने इसके कुछ manga स्पॉइलर देखे, तो मुझे ये यकीन ही नहीं हुआ कि ये साला वही रोंदू है जिसने आकर हर एक एपिसोड में हगा है और कई बार मुझे एनिमे ड्रॉप करने पर मजबूर भी किया है। और स्टार्टिंग के कुछ एपिसोड देखने के बाद कि अगर गलती से ये लौंडा मेरे मोहल्ले में पैदा हुआ होता तो सबसे पहले इसी के नाम की सुपारी मैं तोजी को दे देता, और इसने मेरे फेवरेट कैरेक्टर को इतना डिसरिस्पेक्ट किया कि मेरा खून खौल गया। बट वेट वेट वेट, अब मुझे ये समझ आ चुका है कि इस एनिमे को नरूटो के लिए नहीं बल्कि boruto के लिए देखोगे तो ज्यादा कनेक्ट कर पाओगे। और जिसने नरूटो Anime नहीं देखा तो I am sure उसे घंटा फर्क नहीं पड़ेगा वो is Naruto, क्योंकि ऑफ कोर्स वो boruto को देखने आया है। और मेरा थॉट ये भी है कि अगर नरूटो को इस एनिमे में ऐड ही नहीं किया गया होता तो शायद ही कोई बंदा होता जो इसे ड्रॉप करता।
हाँ क्या कह रहा चूतिया?
बट अब ऐसा है कि टाइम स्किप वाला चैप्टर तुम्हें ये बताता है आखिर कौन है ये लौंडा boruto उजुमाकी। I mean तुम ये कह सकते हो कि अभी तक इसने जितना भी रायता फैलाया है उसको ये वाकई में ही समेटने का दम रखता है। और हम boruto के इस डेवलपमेंट को नरूटो, boruto और सासुके का भेलपुरी भी बोल सकते हैं, जिसे हम इंडियन खाना बहुत ही पसंद करते हैं। और तुम्हें टाइम स्किप वाले चैप्टरों में आपको कुछ कुछ नरूटो शिप्पुडन वाली भी वाइब आ जाती है कि अब लौंडा बड़ा हो गया है, मैच्योर हो गया है और लौंडे को पता है कि उसे आगे क्या करना है। और वो एक लौंडा करंट टाइम में इतनी पावर होल्ड करता है कि वो एक बार में पूरे अर्थ को डिस्ट्रॉय कर सकता है। पहले लोग इसे भगा भगा कर मारते थे, अब ये लोगों को भगा भगा कर मारेगा। और अब सच में लगने लगा है कि इसका राइटर कुछ ढंग का कुक करना चाह रहा है और इसीलिए मजबूरन मुझे इसके एनिमे को वापस से रिजॉइन करना पड़ा। सब चीजों को भूलकर अपने दिल में पत्थर रखकर मुझे वो सीन देखने पड़े जिसने मेरे दिल को तोड़ा मरोड़ा। बट ठीक है, एनिमे तो एनिमे है, इसमें ये सब तो चलता ही रहता है। और आज के डेट में मुझे ये बात तो रियलाइज हो ही गई कि किसी भी कैरेक्टर के साथ ज्यादा अटैच नहीं होना चाहिए, वरना आगे चलकर आपको इस म्यूजिक की जरूरत पड़ सकती है। और मेरा ख्याल है कि आने वाले manga चैप्टर में हमें ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी जो हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, और शायद ही ऐसा कोई बंदा रह जाएगा जो इसके manga और एनिमे को खत्म करने के बाद इस एनिमे को कचरा बोल सके, क्योंकि मार्केट में जो टिकता है वही दिखता है, लाइक अभी के टाइम जैसा कि वन पीस। और मुझे ये भी लगता है कि आज के डेट में नरूटो की स्टोरी कंटिन्यू हो रही होती तो शायद ही कोई ऐसा एनिमे अभी तक आया है जो उसे टक्कर दे सके। और boruto Anime में अगर कुछ ऐसा होता है,
So this was your dream, Naruto Uzumaki. <laughs> Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world.
ये तो फैन थ्योरी है जो कि हर एक नरूटो फैन देखना चाहता है, बट मुझे नहीं पता कि ये पॉसिबल है कि नहीं। बट अगर ये चीजें हो जाती हैं आज एनिमे हिस्ट्री जरूर क्रिएट हो जाती। It's my opinion. यही था मेरा कुछ थॉट कि मैंने इस एनिमे के साथ ड्रॉप ड्रॉप क्यों खेला था। और एनिमे को जितना बुरा बोला जाता है कभी-कभी वो उतने बुरे होते हैं जो कि आपके दिमाग की माँ बहन कर दे, बट ये एनिमे उतना भी बुरा नहीं है। और यदि आपको इसके टाइम स्किप वाले एनिमे को इन फ्यूचर देखना हो तो आज ही आपको ये एनिमे स्टार्ट करना पड़ेगा पास्ट के कुछ इंसिडेंट को भुलाकर। सो, आज की वीडियो में केवल इतना ही। अगर मेरा थॉट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना। सो, यदि आपके मन में कोई एनिमे रिलेटेड क्वेश्चन हो तो comment में जरूर पूछना, मैं उसका आंसर जरूर करूंगा। मिलता हूं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए tata bye bye take care.